इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको बताया था रो मेट्रियल ओफ फ्लाइज बिक्स इसके क्या रो मेट्रियल होते हैं कैसे बनाते हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट फ्लाइज बिक्स इसका मतलब फ्लाइज बिक्स बनाने के लिए कितरा रूपिय की जरूत होती है क्या क्या जरूत होती है कितरा लेंड जरूत होता है टोटल प्रोजेक्ट रिपोर्ट उसके बारे में हम आपको बताते हैं चलिए दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए यदि आपने नहीं किया है तो और जरूर सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब करने से हमारे फ्यूचर वीडियो आने वाले आपको दिखेंगे नहीं तो आपको वीडियो दिखेंगे नहीं नहीं देखे, चलिए दोस्तों, देखते हैं कैसे flys wits बनाते हैं, flys wits बनाने के लिए project report जो होता है, वो आपका, हम इस वीडियो के जरीए आपको totally clear कर देगे, इस वीडियो को जरूर like करिए, share करिए और subscribe करिए, subscribe जरूरी जरूर करेंगे, नहीं तो आपको आने वाली वीडियो देखेंगे चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे प्राइज बनाते हैं और उसके टोटल किते हैं मदब कितना पैशा उसमें लगता है देखिए इंट्रोडक्शन जो होता है फ्लाइज ब्रिक्स मेनफेक्शरिंग करने के लिए पहले तो आपको फ्लाइज ब्रिक्स चाहिए जो की थर्मल प्लाइज ब्राइज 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 ब्रा प्रोमोटर जो इस मिजनेस को बनाना चाहते हैं उसका क्वालिफिकेशन होना चाहिए ज़राल बदलब कहने से उसको वह सिवील इंजिनियर्ट होने से बहुत ही अच्छा है नहीं तो एक ग्रेजुएट होना चाहिए क्योंकि जरूरी नहीं है कि पढ़ाई जरूरी नहीं है इसमें है आपका नोलेज होना चाहिए इसलिए बहुत अच्छा है रो मेट्रियल रिक्वार्मेंट क्या होता है अभी हम आपको बताते हैं रो मेट्रियल रिकवार्मेंट पर चुछ सब्सक्राइब बनाने के लिए raw material उकरमांटर और फ्लाइस लाइम या सिमेंट और सेंड और वांटर तर फ्लाइस का सबसे ज़्यादा मात्रा में उसका उप्योग होता है तो दोस्तों इसके सबसे बढ़िया है आपको प्रोसेस कैसे प्रोसेस मनाया जाता है और फैसे बनाने के लिए प्रोसेस होता है आपका सब ठॉटल मेट्यव को मिला के आपको भूप मिक्शर में डालने के बाद आपका फ्लाइस बंदा है तो इसमें वांटर का बहुत ही वाइक रॉल होता है उसको कियूनिक ने के लिए इंप्लेमैंट शिरूं यह क्या होता है प्रज़ेट को जोड़ने के लिए क्या शिडियूल होना चाहिए उसको क्या क्या करना चाहिए ताइम टू टाइम उसको आपको पानी दिया जाता है पानी देना पड़ता है और कॉश्ट प्रोजेक्ट का मतलब है आपको इसमें कितना लगत लगती है फ्लाइज बिंस बनाने के लिए आपको करिबन नहीं होगा तो भी आपको पहला तो मैशिनरी के उपर आपको मैशीन का इंवेश्ट्मट होता है जो सबसे बड़ा होता है उसके बाद होता है आपका ल हमने आपको दिया गया है और टोटल प्रोजेक्ट कैसे होता है वो दिखा रहा है